राम राम दोस्तों। दोस्तों आज bank nifty ने काफी बेहतरीन मोमेंटम दिया और एक सेटअप भी बना था, बिल्कुल टॉप पे ही बना था। कौन सा बना था उसका भी डिस्कशन करेंगे, लेकिन पहले हम क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं उन सारी चीजों को देख लेते हैं। एक तो वन आवर के टाइम फ्रेम पे हम काफी दिनों से इस ट्रेंड लाइन का डिस्कशन कर रहे थे कि यहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, कि अगर यहाँ से मार्केट में एक मोमेंटम आया, क्योंकि यहाँ पे भी एक ट्रेंड लाइन थी, अगर आप देखेंगे इस का अगर आपको ब्रेकडाउन मिलता है तो आपके लिए अगले सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज इस वाली ट्रेंड लाइन पे हो सकती है, क्योंकि ऊपर मार्केट एक रेजिस्टेंस लाइन पे खड़ा हुआ है। अगर आप देखेंगे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। हालाँकि ध्यान से अगर आप नोटिस करेंगे यहाँ पे इस रेजिस्टेंस लाइन का ब्रेकआउट भी देने की कोशिश की थी मार्केट ने, लेकिन प्राइस सस्टेन नहीं कर पाया था। मार्केट इसी एक चैनल के अंदर वापस आता हुआ आपको दिखाई दिया था। जब मार्केट वापस आया तो अब इस ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट ले रहा है। क्या आगे की स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए उसका भी डिस्कशन करेंगे, क्योंकि अभी वन डे के टाइम फ्रेम पे भी बहुत सारी चीजें हमें दिखाई दे रही है। क्योंकि अगर यहां से मार्केट नीचे रहा तो अभी नीचे दो चीजें इंपॉर्टेंट है। पहला जो इंपॉर्टेंट है वो 48,000 का इंपॉर्टेंट लेवल है जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दूसरा ये ट्रेंड लाइन भी काफी इंपॉर्टेंट है, यानी कि जब तक हमें 48,000 का ब्रेकडाउन नहीं मिलता नेगेटिव साइड आपको एग्रेसिवली कुछ भी प्लान नहीं करना है, क्योंकि हो सकता है मार्केट एक करेक्शन ले रहा हो। जब तक आपको 48,000 का ब्रेकडाउन नहीं मिलता तब तक आपको यही सोच के चलना है कि कुछ प्रॉफिट बुकिंग आ रही है, करेक्शन ले रहा है। मतलब आप ये नहीं सोच सकते कि भाई मार्केट बहुत ज्यादा नेगेटिव हो गया या नेगेटिव जोन में जाने की कोशिश कर रहा है। इस तरह की सिचुएशन या इस तरह के थॉट आपको नहीं रखने हैं, क्योंकि ये सिचुएशन हम पहले भी देख चुके। जब आप देखेंगे ये एक हाई लगा, मार्केट ने फिर करेक्शन लिया, फिर वापस आया, फिर ये एक हाई लगा, फिर करेक्शन लिया, फिर वापस आया, फिर एक हाई लगा, फिर करेक्शन लिया, फिर वापस आया, फिर एक हाई लगा, तो हो सकता है अब की बार भी करेक्शन ले रहा हो। लेकिन सिचुएशन ये थी कि जो यहाँ पे लो बना था इससे ऊपर ही यहाँ पे लो बन रहा है, ठीक है। ये लो था, ये हाई हायर लो था, ये उससे ऊपर हायर लो बना। यहाँ पे भी मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन नहीं दिया था। यहाँ पे भी आप हायर लो देखेंगे तो पॉसिबिलिटी ये भी रहेगी कि यहाँ पे भी आपको एक हायर लो ही देखने को मिले। लेकिन अगर मार्केट इस हाई से नीचे आ जाता है तो मैं यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि ट्रेंड चेंज हो गया। लेकिन ये तो काफी दूर है, फिलहाल आपको सोच के चलना है कहाँ पे 48,000 और ये वाली ट्रेंड लाइन पे आपको फोकस रख के चलना है। अभी सिर्फ यहाँ पे ही नहीं, वन डे के टाइम फ्रेम पे भी, वन डे के कह रहा हूँ 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे भी आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीजें दिखाई दे रही है। लेकिन उससे पहले हम लॉजिक का डिस्कशन कर लेते हैं। मैं आपको हमेशा कहता हूं कि बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी रेड कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग, इसके साथ साथ साइडवेज मार्केट से भी दूर रहना चाहिए। यहाँ पे आपको बड़ी ग्रीन कैंडल देखने को मिली।
और मार्केट ने आपको एक काफी बड़ी ग्रीन कैंडल दी, इसका मतलब पहले ही बता दिया कि दूर रहना है। फिर हमें देखना होता है कि भाई ये ट्रेन कहाँ रुकेगी। इस ट्रेन ने यहाँ पे रुका, अगर ये यहाँ पे बना चुका ट्रेडिंग डे हाई, इसके जस्ट ऊपर है हमारा प्रीवियस डे क्लोजिंग। अगर ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट मिलता तो तब भी आपको ट्रेड नहीं करना था, क्योंकि ऊपर रेजिस्टेंस है प्रीवियस डे क्लोजिंग का। आपको प्रीवियस डे क्लोजिंग के ब्रेकआउट का इंतजार करना था। अगर ये सिचुएशन बनती तो पॉजिटिव साइड एक सिनेरियो बन सकता था, क्योंकि अगले रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटीज आपके लिए प्रीवियस डे हाई पे हो सकती थी। लेकिन मार्केट ने यहाँ पे एक रिवर्सल मोमेंटम दिखाया है। जितने लोगों ने कोर्स किया हुआ है वहां पे मैंने इस सेटअप का डिस्कशन किया हुआ है कि अगर बड़ी ग्रीन कैंडल देखने को मिलती है और एक बड़ी रेड कैंडल देखने को मिलती है, वहां पे मैंने दो स्ट्रेटजीज और सेटअप बताए हुए हैं। फिलहाल 75% का ऑफ चल रहा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। एक और मैं आपको जानकारी यहाँ पे देना चाहता हूँ, मैंने एक और एक कोर्स और लॉन्च किया है जो कि है ट्रेंडिंग डेज स्ट्रेटजीज। अगर आप उसे फ्री में करना चाहते हैं तो आपको Fyers में अपना अकाउंट ओपन करना पड़ेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उसमें 7 दिन तक ट्रेडिंग कीजिए और फिर आप एप्लीकेशन में मुझे अपनी डिटेल भेज सकते हैं, मैं आपको उस कोर्स में ऐड कर दूंगा। तो फिलहाल मैं आपको मार्केट में यहाँ पे आप सिचुएशन देखेंगे। एक चीज और नोट करो, यहाँ पे मार्केट ने आपको ट्रैप भी किया है। अगर आप ध्यान से देखेंगे ये क्या बनाया मार्केट ने, ट्रेडिंग डे लो बनाया। मार्केट ने आपको ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन दिया, फॉलोअर कैंडल भी दी, लेकिन मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लेके आपको एक रिवर्सल ले गया, एक एसएल भी मार्केट ने हिट किया है। हालांकि उसके बाद फिर मार्केट ने जब इसका ब्रेकडाउन दिया उसके बाद भी आपको एक मोमेंटम देने की मार्केट ने कोशिश की है, लेकिन यहाँ पे मार्केट ने सीधे सीधे आपका एसएल खाने की कोशिश की है। इंपॉर्टेंट सेटअप आपके लिए यहीं पे था, क्योंकि यहाँ से आपका एक तो रिजेक्शन भी था, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे एक ट्रेंड लाइन थी, दूसरा यहीं पे प्रीवियस डे क्लोजिंग भी था, तो आपके लिए यहाँ से एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शन मार्केट में था, दूसरा एक सेटअप भी बन रहा था। तो मेन अपॉर्चुनिटी आपके लिए यही थी, क्योंकि आप फिर अप्रोच करते ट्रेडिंग डे लो तक। ट्रेडिंग डे लो आपका यहाँ पे बना हुआ था, ये सीधा सीधा वन साइडेड या वन स्पाइक का मोमेंटम था। प्रीमियम में भी काफी उछाल आए थे, काफी तेजी से आपको ये सिचुएशन मार्केट में बनती हुई दिखाई देती। आइए अब हम सिचुएशन को और डिटेल में डिस्कस करते हैं और 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चीजों को समझते हैं। 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे भी आपको यहाँ पे तीन चीजें दिखाई दे रही होगी। ऊपर की तरफ आप देखेंगे एक रेजिस्टेंस लाइन दिखाई दे रही है, नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको एक सपोर्ट लाइन दिखाई दे रही है। इसके साथ साथ आपको यहाँ पे नीचे की तरफ एक सपोर्ट जोन भी साफ साफ दिखाई दे रहा है। इस चीज का भी आपको ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बात ट्रेंड लाइन की नहीं है, आपको दोनों का ब्रेकडाउन चाहिए अगर मार्केट नेगेटिव साइड मोमेंटम देना चाहता है। इसके साथ साथ बात सिर्फ यहीं पे भी खत्म नहीं होगी, क्योंकि एक ट्रेंड लाइन हमें यहाँ पे सपोर्ट लाइन वन डे के टाइम फ्रेम पे भी दिखाई दे रही है, वो भी आप यहीं पे ड्रॉ करके रखेंगे। जैसे अगर मैं यहीं पे चेंज कर दूं 15 मिनट का टाइम फ्रेम, अगर मैं यहाँ पे चेंज कर दूं तो ये देखो ये ट्रेंड लाइन यहीं पे आ गई। यहाँ पे आपके लिए ये वाली ट्रेंड लाइन थी जो हमने अभी देखी, दूसरा ये वाला आपके लिए सपोर्ट जोन था, क्योंकि अगर इसका ब्रेकडाउन मिला तो आपके लिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज हो सकता है ये ट्रेंड लाइन पे हो, और नीचे ही 48,000 का एक राउंड लेवल भी है। चीजें समझ में आ गई। वापस वहीं पे आते हैं।
मैं इसे फिर से वन डे का सिलेक्ट कर देता हूं क्योंकि अगर कुछ डिस्कशन करना हुआ वापस आ जाएंगे। अब यहाँ पे एक और डिस्कशन करते हैं, अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो गया आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है। दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट करके बताना एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, नए हो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन भी प्रेस करना। अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो गया आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो एक तो इस वाला जो ये स्विंग बना हुआ है प्रीवियस स्विंग को निकलने देना, इससे आपको ट्रेंड लाइन का भी ब्रेकआउट मिल जाएगा और प्रीवियस डे क्लोजिंग और प्रीवियस डे लो दोनों पास में ही है। फिर से ध्यान से नोटिस करो, यहाँ पे एक सपोर्ट जोन भी है और एक ट्रेंड लाइन भी है, यानी कि चार चीजें ये आपके लिए पास में है। तो यहाँ पे इस वाले स्विंग का अगर ब्रेकआउट मिला तो मार्केट आपको इन चारों से ऊपर भी मिल जाएगा, साथ ही साथ जो ये ट्रेंड लाइन आ रही है जो कि आपके लिए ये रेजिस्टेंस लाइन है, इसका भी आपको ब्रेकआउट मिल जाएगा। तो पॉजिटिव साइड आपके लिए एक मोमेंटम मिल सकता है। पहले रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटी आपकी इस वाले स्विंग पे होगी, इसका भी ब्रेकआउट मिलता है तो आपके लिए प्रीवियस डे हाई काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहे और रेजिस्टेंस रह सकता है, इसका भी ब्रेकआउट मिल सकता है तो ऑल टाइम हाई और यहाँ पे 49,000 का एक राउंड लेवल भी है। वहीं पे अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, दोस्तों इसका डिस्कशन करने से पहले मैं आपको बता दूं आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है तो इस वाले सिचुएशन में एक तो आप इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकडाउन का इंतजार करेंगे, साथ ही साथ आप प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन का भी इंतजार करेंगे। तो अगर मार्केट में दोनों का आपको ब्रेकडाउन मिल गया तो आपके लिए इंपॉर्टेंट चीजें क्या रहेगी जो हमने वन डे के टाइम फ्रेम पे देखी, एक रेजिस्टेंस लाइन और उसके साथ साथ ये 48,000 का इंपॉर्टेंट लेवल। क्या इससे पहले कोई रुकावटें नहीं आएगी मार्केट में? बिल्कुल आएगी, क्योंकि सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज अगर प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग देखेंगे तो आपके लिए इस वाले जोन में भी यानी कि 48,200 के अराउंड भी आपके लिए सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज बनती हुई दिखाई दे सकती है। वहीं पे अगर मार्केट आपको गैप अप ओपनिंग देता है तो मैं फिर से कहूंगा जो ये पिछला स्विंग बना हुआ है आप इसी पे फोकस रखेंगे, क्योंकि अगर इसी के आसपास मार्केट गैप अप ओपन होता है ब्रेकआउट देके तो आपके लिए रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटीज ऊपर की तरफ ये हो सकती है। लेकिन अगर गैप अप ओपन देके मार्केट रिवर्स होने लगे तो नेगेटिव साइड आपको कुछ भी प्लान नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि यहाँ पे प्रीवियस डे क्लोजिंग का आपके लिए सपोर्ट हो गया, ये वाला भी सपोर्ट है, प्रीवियस डे लो का सपोर्ट है और ये ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट है। पहले इन सब का ब्रेकडाउन मिलने दो, तब आप नेगेटिव साइड कुछ प्लान करके चल सकते हैं। वहीं पे अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग मिलती है तो आप पूरा फोकस दो चीजों पे रखेंगे, एक तो इस सपोर्ट लाइन पे और प्रीवियस डे लो पे। अगर मार्केट इनसे नीचे गैप डाउन ओपन होकर आपको फॉलोअर कैंडल दे देता है तो नेगेटिव साइड आपको मोमेंटम मार्केट में मिल सकता है। लेकिन अगर सपोर्ट लेके ऊपर जाने लेना, फिर ध्यान रखना इस वाले स्विंग से ऊपर निकलने देना, इस बीच कुछ भी नहीं करना। इस बीच अगर आप करना चाहते हैं तो छोटे मोटे स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटीज पे फोकस कर सकते हैं। अगर आप स्कैल्पिंग नहीं जानते कैसे की जाती है तो उस पर भी मैंने आपको एक कोर्स प्रोवाइड किया हुआ है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, आप जाके सारी चीजें सीख सकते हैं। फिलहाल 75% का ऑफ चल रहा है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.